जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ राधा रानी की छठी जो है वो कब पड़ेगी, किस दिन पड़ेगी, संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि आप सबको पता है कि भगवान श्री कृष्ण के जन्म के बाद यानी कि janmashtami पर्व के पंद्रह दिन बाद राधा रानी का जन्म हुआ था, इसलिए राधा अष्टमी का जो व्रत है वो किया जाता है। बहुत सारे लोग राधा अष्टमी वाले दिन पूरा दिन निराजली व्रत करते हैं, पूरी रात करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग दोपहर बारह बजे तक ही जो व्रत है वो करते हैं, उसके बाद व्रत का पारण कर लेते हैं। तो वो अपने अपने घर की परंपरा के अनुसार जो है वो किया जाता है। कुछ लोग लाली जी की पूजा जो है वो एकदम निराहार करते हैं, मतलब कोई भी अन्न जल ग्रहण नहीं करते हैं। उनको लगता है लाली जी का दिन जो है वो एक दिन आया है तो हम बहुत ज़्यादा खाना पीना जो है वो नहीं खाएंगे, लाली जी की जो कृपा है वो उनके ऊपर बरसेगी, इसलिए वो जो निराहार निराजली व्रत है वो करते हैं। लेकिन जो राधा रानी है, जो हमारी लाली जी हैं, वो बहुत ज़्यादा कृपालु हैं। उन्होंने जैसे भगवान श्री कृष्ण ने का जो जन्म है वो रात्रि बारह बजे तक हुआ और किशोरी जी ने इसीलिए दोपहर के बारह बजे जन्म लिया कि जो हमारे भक्त हैं उनको बहुत ज़्यादा पीड़ा ना सहनी पड़े और जो व्रत है उनका बहुत देर तक ना चले, इसलिए बारह बजे तक ही उन्होंने जो जन्म है वो लिया, ताकि जो भी भक्त हैं वो बारह बजे तक व्रत करें, उसके बाद जो भोजन इत्यादि है या पारण है या जो फलाहारी है वो कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग अपने अपने तरीके से व्रत करते हैं, बहुत सारे लोग निराजली करते हैं, बहुत सारे लोग फलाहारी करते हैं और बहुत सारे लोग जो भोजन है वो कर लेते हैं। तो आपके यहाँ जैसा भी होता है उस प्रकार से आपको कर लेना चाहिए। जो राधा अष्टमी का पर्व है वो आने वाली ग्यारह तारीख को, ग्यारह सितंबर को दिन बुधवार को पूरी विधिवत रूप से किया जाएगा। इसी दिन राधा अष्टमी का जो पर्व है वो मनाया जाएगा और इसी दिन राधा रानी का जो जन्म है वो हुआ था। ऐसे में राधा रानी की पसंदीदा चीज़ें जो हैं उनका भोग लगाएं और व्रत जो है वो आपको ज़रूर करना है। ये तो हो गई राधा अष्टमी की बात। अब बात करूं राधा जी की छठी की, तो जैसे भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ उसके छः दिन बाद जो छठी का प्रोग्राम है वो किया गया, उसी प्रकार से राधा रानी के जन्म के बाद जो छठी का प्रोग्राम है वो किया जाता है। अब राधा रानी की जो छठी है वो हमें कब मनानी चाहिए, तो देखिए ग्यारह तारीख को जो राधा रानी का जन्म है वो हुआ है, उस प्रकार से जो छठी का प्रोग्राम है वो सोलह तारीख को पड़ रहा है।
तो 16 सितंबर को जो राधा रानी की छठी है वो मनाई जाएगी। ऐसे में बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि पुत्र की जो छठी है वो छः दिन में और पुत्रियों की जो छठी है वो पाँच दिन में मनाई जाती है। तो अगर आपके घर का ऐसा विधान है कि पुत्रियों की जो छठी है वो पाँच दिन में मनाई जाती है तो आप पंद्रह तारीख को छठी जो है वो मना सकते हैं। लेकिन अगर आपके घर का ऐसा विधान जो है वो नहीं है तो फिर पूरे छः दिन में यानी कि ग्यारह तारीख को राधाष्टमी का जो व्रत है, जो पूजा है, ये जो राधाष्टमी है वो मनाने के बाद आपको सोलह तारीख को जो राधा जी की छठी है, जो लाल, जो लाली जी की छठी है वो आपको मनानी चाहिए। अब बहुत सारे लोगों के मन में ये प्रश्न आएगा कि जो छठी है उसका पूजन हमें किस प्रकार से करना चाहिए। तो जिस प्रकार से आपने लाला की छठी पूजी है बिल्कुल उसी प्रकार से कढ़ी, चावल, रोटी, पूड़ी, जो मान लीजिए पंचामृत वगैरह है, बिल्कुल उसी प्रकार से आपको जो छठी है उसका पूजन करना है। लेकिन यहाँ पे जिस प्रकार से लाला के जन्मोत्सव पे आपने माखन मिश्री का भोग लगाया था, उसी प्रकार से नीली चीज़ जैसे कि नीले वस्त्र राधा रानी को पहनाएं, नीले वस्त्र इस दिन स्वयं धारण करें, नीले वस्त्र जैसे मान लीजिए जो आप चौकी लगा रहे हैं उस पर भी नीला वस्त्र जो है वो बिछाएं, क्योंकि लाली जी को नीली चीज़ें जो है वो बहुत प्रिय हैं। इसके बाद मालपुआ जो है वो बनाएं, अरबी की सब्जी जो है वो भी बनाएं, क्योंकि राधा रानी को अरबी की सब्जी, मालपुआ ये चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा प्रिय हैं। तो इस दिन मालपुआ और जो अरबी की सब्जी है, कढ़ी है, वो इस दिन ज़रूर बनावें और राधा रानी की विशेष रूप से पूजा अर्चना जो है वो करें। लाली जी का जो मान लीजिए कि जन्मोत्सव है उसके छः दिन बाद या पाँच दिन बाद आप अपने घर की परंपरा के अनुसार जो छठी है वो पूजन ज़रूर करें। बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि जो लोग श्री कृष्ण का जन्म उत्सव मनाते हैं, मान लीजिए janmashtami का पर्व मनाते हैं, उनको राधा जी का जो जन्मोत्सव है, राधा जी की जो छठी है वो ज़रूर मनानी चाहिए। तो अगर आपके घर में ऐसा विधान है तो आप ज़रूर मनाएं, और विधान नहीं भी है तब भी भगवान की, माता जी की, लाली जी की पूजा करने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। जब हम भगवान की पूजा करते हैं, जब हम किसी माता जी की, देवी की पूजा करते हैं तो हमें उत्तम फलों की प्राप्ति होती है, कोई गलत चीज़ जो है वो नहीं होती है। इसलिए हमें जो पूजा अर्चना है उस पर विशेष ध्यान देना चाहिए। और लाली जी की छठी में यानी कि सोलह तारीख को पूरी विधिवत रूप से आपको जो छठी है वो मनाना है और राधा रानी की, लाली जी की जो भी प्रिय चीज़ें हैं उनका भोग लगावें और पूरी विधिवत रूप से छठी का जो प्रोग्राम है वो ज़रूर मनावें। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा मदद कर रहा होगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।